और चीजें तब तक सामने निकल करके नहीं आएंगी जब तक आप उन लोगों पर फोकस नहीं करोगे जो सही सही इस केस में शामिल हो, चाहे वो कोई बिग पॉलिटिशियंस हो या बिग एक्टर्स हो या अन्य कोई लोग हो जो सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर केस में शामिल हैं। तो सीधी सी बात है, इस केस को उलझाने की नहीं, इस केस को सुलझाने की आवश्यकता है, क्योंकि दो महीने से ज्यादा हो गए और मेरे को लगता है शायद कि भारत की न्याय व्यवस्था और भारत की न्यायपालिका इतनी कमजोर नहीं कि एक सुशांत सिंह राजपूत का केस दो महीने में सॉल्व ना कर सके। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि सुशांत सिंह राजपूत के केस में रोज नए नए मामले सामने आ रहे हैं। अब आप लोगों ने अगर न्यूज चैनल देखा होगा तो अभी अभी एक मामला सामने आया कि Akshay Kumar मुंबई छोड़ करके लंदन क्यों चले गए, नंबर एक बात। दूसरी बात, अभी अभी आप लोगों ने देखा होगा कि इस केस में अंकिता लोखंडे भी फंसती नजर आ रही हैं। तीसरी बात, आप लोगों ने देखा होगा कि इस केस के दो सबसे अहम व्यक्ति, एक का नाम है दीपेश सावंत और दूसरे का नाम है संदीप सिंह। इन लोगों से, चाहे वो ईडी हो, चाहे वो एसआईटी हो, चाहे वो सीबीआई हो, किसी के भी द्वारा इनसे कोई ना तो पूछताछ की गई, ना तो इनका कोई बयान दर्ज किया गया मुंबई पुलिस के बाद। अब ये जो चीजें हैं या ये जो इनकी कार्यशैली दिखती नजर आ रही, इससे तो साफ साफ ये लग रहा है कि ये केस सुलझने के बजाय और इसको उलझाने का प्रयास किया जा रहा है, नंबर एक बात। दूसरी बात, इस केस में आप देख रहे हैं कि रोज कोई ना कोई नया व्यक्ति जुड़ता हुआ चला जा रहा है। नए व्यक्ति के जुड़ने से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप चाहे Akshay Kumar को जोड़ो, चाहे आप अंकिता लोखंडे को जोड़ो, चाहे आप बच्चन साहब को जोड़ लो कि उन्होंने अभी तक कोई बयान नहीं दिया। तो आप लोगों से बस एक चीज कहना चाहता हूं कि Akshay Kumar का बयान ना देना, अमिताभ बच्चन का बयान ना देना, आयुष्मान खुराना का सुशांत के पोस्ट पर टिप्पणी ना करके रिया चक्रवर्ती के पोस्ट पर टिप्पणी करना, ये सबके सब सवाल खड़ा करते हैं बॉलीवुड पे, नंबर एक बात। दूसरी बात, इस केस में जिनकी सही इन्वॉल्वमेंट है उसकी तरफ ना तो मुंबई पुलिस ने फोकस किया, ना तो एसआईटी की टीम ने फोकस किया, ना तो ईडी ने फोकस किया, और मेरे को लगता है कि शायद आने वाले समय में सीबीआई भी इन पे फोकस ना करके कुछ ऐसे लोगों को पकड़ करके पूछताछ करेगी जिनका इस केस से दूर दूर तक लेना देना ही नहीं है। अब जो भी थ्योरीज और जो भी सिद्धांत निकल करके आ रहे हैं इस केस में, उन पर आप जरा फोकस कीजिए, आप जरा ध्यान दीजिएगा मेरी बातों पे कि अभी अभी जब आप लोगों ने देखा तो इस केस में कौन कौन से व्यक्तियों के नाम जोड़े जा रहे थे। शुरुआत में कौन कौन से व्यक्तियों के नाम ज्यादातर मीडिया में वायरल हुए, मीडिया में हाईलाइट्स हुए, ज्यादातर लोगों ने कहा कि यही लोग शामिल हैं। नंबर एक जो पहला नाम था एयू Aditya उद्धव Thackeray का, दूसरा नाम था सलमान खान का, तीसरा नाम था सिद्धार्थ पिठानी का, चौथा नाम था संदीप सिंह का, पांचवा नाम था रिया चक्रवर्ती का, छठा नाम था सैमुअल मिरांडा का, सातवां नाम था सूरज पंचोली का, आठवां नाम था शौविक चक्रवर्ती का, नवां नाम था और जितने भी व्यक्ति, चाहे वो अरबाज खान हो, चाहे वो इम्तियाज खत्री हो, या जो कोई भी व्यक्ति इस सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर केस में वास्तविकता है, जो जो वास्तव में शामिल है, उनसे कोई पूछताछ की ही नहीं जा रही है।
अब मैं एक चीज पूछना चाहता हूं कि जो व्यक्ति इस केस में शामिल है उनसे पूछताछ ना करने की बजाय लोगों को पकड़ पकड़ करके उनसे पूछताछ करके आप लोग वक्त क्यों जाया कर रहे हो, क्यों वक्त को जाया कर रहे हो? तो जो भी चीजें हैं या फिर जो भी थ्योरीज हैं या फिर जो भी सिद्धांत निकल करके आ रहे, चाहे वो Sushant Singh Rajput की बॉडी का पोस्टमार्टम करने वाले वो पांच डॉक्टर, जिनमें से चार डॉक्टर कूपर हॉस्पिटल के थे ही नहीं, आप जाकर के चेक करेंगे तो उन पांच डॉक्टरों में से चार डॉक्टर उस कूपर हॉस्पिटल के थे ही नहीं, ना तो कोई स्पेशलिस्ट थे। दूसरी बात, Sushant Singh Rajput के केस को कई ऐसे लोग हैं जो बार बार इसको अब भी आत्महत्या घोषित करने में लगे हुए हैं। अभी अभी आपने एक बयान सुना होगा पत्रकार राजदीप सरदेसाई का, जिन्होंने यह कहा कि सुशांत कोई इतना बड़ा बिग स्टार नहीं था जिसके लिए इतनी बड़ी मुहिम चलाई जाए। अभी अभी वो खैर उन्होंने माफी मांग ली है। और दूसरी बात, जितने भी लोग इस केस से जुड़े हुए हैं उनको पकड़ने की आवश्यकता है, उनसे पूछताछ करने की आवश्यकता है, बिना समय गंवाए और बिना लौंग लपेट के। तभी इस जनता का और जो लोग इस केस से जुड़े हैं उनका विश्वास बना रहेगा भारत के न्याय व्यवस्था पे, भारत की न्यायपालिका पे और भारत के कानून पे। तो अब भी मैं एक ही गुजारिश करूंगा, पुलिस कहीं की खराब नहीं होती, चाहे वो बिहार की पुलिस हो चाहे वो मुंबई की पुलिस हो। बस उन्हें गलत करने पे कुछ बिग पॉलिटिशियंस है जो मजबूर कर देते हैं। पुलिस वालों को सिर्फ तीन लोग परेशान करते हैं, वो है नेता, अफसर और घूस। तो ये जो बिग पॉलिटिशियंस का प्रेशर आ रहा है इन लोगों के ऊपर, जांच टीम के ऊपर, चाहे वो ईडी हो, चाहे एसआईटी हो, चाहे मुंबई पुलिस हो या फिर चाहे सीबीआई हो, तो इन सभी को पूर्ण रूप से निष्पक्ष जांच करने का अगर मौका दिया जाता तो शायद इस केस को इतना उलझाने की कोशिश ही नहीं की जाती। आइए अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा Sushant Singh Rajput से जुड़े हुए वो नाम जो अभी नहीं दिख रहे हैं। जैसे अभी अभी आप लोगों ने सुना होगा कि अंकिता लोखंडे का नाम जोड़ा जा रहा है और Akshay Kumar का भी नाम इस केस से जोड़ा जा रहा है। अब Akshay Kumar का नाम इस केस से इसलिए जोड़ा जा रहा है, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Sushant Singh Rajput एक पेटेंट पे काम कर रहे थे, जो पेटेंट ये Aditya Thackeray ने अब अपने नाम कर लिया है। वो था कोविड नाइनटीन का एक पेटेंट था, वो था कोविड नाइनटीन का, जिसपे वो कार्य कर रहे थे, जिसमें Akshay Kumar जिसके ब्रांड एम्बेसडर थे। तो जो भी चीजें हैं या फिर जैसी भी चीजें हैं, क्योंकि सत्य को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है, तो आप लोगों ने देखा कि जितने लोग इस केस से जुड़े हुए हैं उनको साफ साफ बचाने की कोशिश की जा रही है, चाहे मुंबई पुलिस के द्वारा और बिग पॉलिटिशियंस के द्वारा रिया चक्रवर्ती को बचाना हो, चाहे किसी अन्य लोगों को बचाना हो जो इस केस में शामिल है। तो मेरी मुंबई पुलिस से और भारत की न्यायपालिका से सिर्फ एक गुजारिश है।
कि अगर निष्पक्ष रूप से वो जांच नहीं कर सकते हैं तो इस जांच को सीबीआई के हवाले कर दीजिए। अब भी समय है, क्योंकि अब भी सीबीआई ने अपनी जांच की प्रक्रिया को शुरू नहीं किया है। अब भी ईडी और एसआईटी की टीम जांच कर रही है और चीजें तब तक सामने निकल करके नहीं आएंगी जब तक आप उन लोगों पर फोकस नहीं करोगे जो सही सही इस केस में शामिल हो, चाहे वो कोई बिग पॉलिटिशियंस हो या बिग एक्टर्स हो या अन्य कोई लोग हो जो सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर केस में शामिल हैं। तो सीधी सी बात है, इस केस को उलझाने की नहीं, इस केस को सुलझाने की आवश्यकता है, क्योंकि दो महीने से ज्यादा हो गए और मेरे को लगता है शायद कि भारत की न्याय व्यवस्था और भारत की न्यायपालिका इतनी कमजोर नहीं कि एक सुशांत सिंह राजपूत का केस दो महीने में सॉल्व ना कर सके। अगर सिद्धांत सही होते, चीजें सही होती, जांच सही होती, न्याय व्यवस्था सही होती, भारत का कानून सही होता और भारत के संविधान के आधार पर कार्य किया जाता, तो शायद आज इतनी देर तक इंतजार करने की आवश्यकता नहीं थी। आज ग्लोबल प्रेयर चल रहा है, आज वर्ल्ड वॉर चल रहा है, आज we want CBI investigation for Sushant Singh Rajput चल रहा है। कारण क्या है? कारण सिर्फ और सिर्फ यह है कि सबको पता है कि एक प्री प्लान मर्डर है, ये एक सोची समझी साजिश के तहत की गई हत्या है, ना कि आत्महत्या है। तो जितने भी लोग हैं उनसे बस एक चीज कहना चाहूंगा कि आज भी मेरे को गलती से कोई comment box में दोबारा आत्महत्या कहते दिख मत जाइयो। और हाँ, कुछ लोग मेरे से कहते रहते हैं कि आप इतना ज्यादा बराबर बोलते क्यों रहते हो, तो मैं आपको एक चीज बता दूं आपकी जानकारी के लिए, father of constitution doctor Bhimrao Ambedkar ने संविधान में अभिव्यक्ति की आजादी के लिए थोड़ा सा लिखा है, तो उसी का प्रयोग कर रहा हूं मैं सही चीजों के लिए। तो जितने भी लोग हमारे इस मुहिम से जुड़ना चाहते हैं या हमारे साथ जुड़कर के कार्य करना चाहते हैं या हमारा समर्थन करते हैं, तो आप खट से लाइक के बटन को दबाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। सुशांत सिंह राजपूत से रिलेटेड जो भी खबरें हैं वो आप तक पहुंचती रहे, जो भी अपडेट्स हैं। और हाँ, अगर सुशांत सिंह राजपूत से रिलेटेड आपके पास कोई एविडेंस है, आपके पास कोई साक्ष्य है जो आप हमसे साझा करना चाहते हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज का लिंक है, आप वहां पर जाइए, हमारे साथ इंस्टाग्राम से जुड़िए, फेसबुक से जुड़िए और अपनी चीजें हमें भेजिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय, इंकलाब जिंदाबाद।